नमस्कार दोस्तों कारम्योजीकब में आपका आर्दिक स्वागत है मैं परीद दुवे आज लेके आया हूँ एक और नया वीडियो गाइस आज का वीडियो है बहुत ही हेलफुल अगर आपने कोई भी स्टीडियो खरीदा है गाइस चायनिज इस्टीडियो में जो password होता है वो आज मैं बताने वाला हूँ और ये इस्टीडियो आप किसी भी कंपनी का यूज कर रहे हो आपको जो password आज मैं बताने वाला हूँ वो 110% मैच करेंगे और आपको factory reset करने में काफी मदद करेंगे लाइक अगर आपके studio में कुछ छोटे पूरे issue हो जाते हैं तो उसको सही करने के लिए आपको किसी technician के पास नहीं जाना होता है लाइक आपका Bluetooth error हो गया, Wi-Fi error हो गया इसमें अगर factory reset कर देते हैं आप studio को तो वो 110% सही हो जाता है तो आज जो मैं आपको password बताने वाला हूँ वो किसी भी studio में, किसी भी company के studio में आप डाल सकते हैं ये top 5 password आप note कर लीजिए या फिर आप screenshot ले लीजिए तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो तो आज मैं जो password बताने वाला हूँ, sorry उसमें किसी company का नाम में नहीं ले सकता because ये जो password है, ये universal जो भी android stereo Chinese होते हैं उनमें सब में आप लगा सकते हैं चाहे वो 2.3 हो, 2.16 हो, 1.16 हो या कोई भी platform का वो stereo हो तो पहला password है, डवल 8, डवल 8 ये आप अपनी factory reset setting में जाके try करें, 110% आपका stereo से reset हो जाएगा या फिर आप second password try कर सकते हैं, डवल 9, डवल 9 और guys इसके बाद एक जो password है, वो बहुत common है, 1, 2, 3, 4 ये भी बहुत सारी company के stereo में डलता है और maximum जो password होता है, वो है डवल 1, डवल 1, या फिर डवल 0, डवल 0 means 4 times 0, तो ये जो top 5 password हैं, इनसे आपका stereo reset हो जाएगा अगर guys फिर भी आपका stereo reset नहीं होता है, तो please हमारे इस video का comment section जरूर चेक करें, क्योंकि मेरी request है उन लोगों से, वो जिस company का stereo use कर रहे है YouTube channel को subscribe कर लीजिए, मुझसे बात करने के लिए आप Instagram पे मुझे follow कर सकते हैं, या फिर Facebook page से मुझे call भी कर सकते हैं Thank you very much for watching my video, मिलते हैं अगले वीडियो में, क्योंकि ये है car music अब यहां मिलेगा सब